ओके, मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, मैंने आपको बताया था लास्ट वीडियो में कि 6.1 के जो फर्स्ट टू क्वेश्चंस हैं वो कैसे सॉल्व करेंगे आप। आप यहाँ क्या करते हैं, फैक्टराइज करते हैं अलजेब्राइक एक्सप्रेशंस को, ठीक है। इस तरह के क्वेश्चंस आपको दिए जाएंगे तो आप किस तरह से उनके फैक्टर्स ढूंढेंगे, फैक्टराइज उन्हें आप करेंगे, ठीक है। तो मैंने आपको दो क्वेश्चंस कराए थे, उसके आगे के क्वेश्चंस अब हम डील करेंगे, ठीक है। First of all third question है यहाँ पर y square plus twenty four y plus one forty four, कैसे आप इसको फैक्टराइज करेंगे। तो देखिए यहाँ पे मैंने आपको कहा था कि ये जो फॉर्म होता है ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन का फॉर्म होता है, a x square plus b x plus c, ठीक है। इसके अंदर आप क्या करते हैं, सी के दो ऐसे फैक्टर्स देखते हैं जिनको मल्टीप्लाई करने पर आपको सी मिले और जिनका एडिशन करने पर आपको जो प्लस बी वाला आपको नंबर दिया गया है वो मिले, ठीक है। और फिर यहाँ पर आप in place of b x आप वो दो यहाँ पर फैक्टर्स लिखते हैं। अब इस क्वेश्चन में देखिए आपका सी क्या है, 144, ठीक है। तो मैं चाहता हूँ 144 के दो ऐसे फैक्टर्स मुझे मिलें जिनका मल्टीप्लिकेशन करने पर मुझे 144 मिले और जिनको ऐड करने पर मुझे क्या मिले, 24 मिले, ठीक है, 24 मिले। तो मैं ऐसा कौन से दो फैक्टर्स ढूंढ सकता हूँ, कौन से दो फैक्टर्स मेरे माइंड में आ सकते हैं। हो सकता है 144 आपके लिए थोड़ा सा बड़ा नंबर हो, ठीक है। तो ऐसे टाइम में आप क्या कर सकते हैं, ऐसे टाइम में आप 144 को के छोटे फैक्टर्स आप निकाल सकते हैं। जैसे कि मैं अगर 144 को डिवाइड करूं फर्दर मोर तो मुझे क्या मिलेगा बच्चों, टू सेवन ज़ा टू टू ज़ा, then again ये सेवेंटी टू टू से होता है तो करिए टू थ्री ज़ा टू सिक्स ज़ा, स्मॉलेस्ट नंबर से करते जाइए, then to one ज़ा एंड टू एट ज़ा, अगेन टू नाइन ज़ा, then at last आपके पास है थ्री थ्री ज़ा एंड लास्ट में है थ्री वन ज़ा। तो जो ये फैक्टर्स हैं मैं उन्हें पहले लिख लेना चाहता हूँ। मेरे पास आए हैं two into two, how many twos, four twos are there, so two into two into two into how many threes are there, three, two threes, three into three. तो वन फोर्टी फोर के फैक्टर्स हैं ये, ठीक है। तो अब हमें ऐसे पेयर्स बनाना है जिसका एडिशन मुझे क्या मिले, ट्वेंटी फोर मिले, ठीक है। बस मैं मेरा वही आंसर होगा। तो देखिए अगर मैं पेयर्स बनाता हूँ, दो थ्रीज़ हैं मेरे पास और चार टूज़ हैं, ठीक है। ऐसा करते हैं कि एक थ्री और दो टूज़ को एक जगह ला लेते हैं। तो ये two into two and three अगर हम मल्टीप्लाई करेंगे, टू टू ज़ा फोर एंड फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व होता है, ठीक है। This twelve and this two into two and three, two two ज़ा फोर एंड फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व। तो इसका मतलब है ट्वेल्व ट्वेल्व ज़ा वन फोर्टी फोर होता है। अगर आपको ट्वेल्व का टेबल याद हो या स्क्वायर याद हो तो आप आसानी से कह सकते हैं it is one forty four. और दोनों का एडिशन कितना होता है, ट्वेंटी फोर होता है, ठीक है। ऑब्वियसली ट्वेंटी फोर ही होगा। सो, यहाँ पर आप लिख सकते हैं in place of twenty four y आप क्या लिख सकते हैं, twelve y and twelve y.
plus twelve y plus twelve y plus last में लिखिए वन फोर्टी फोर। ओके, अब देखिए आप यहाँ से इन दोनों स्टार्टिंग के दो टर्म्स में से क्या कॉमन ले सकते हैं, y ले सकते हैं। तो y का पावर जो स्क्वायर था उसमें से आपने y का पावर वन बाहर ले लिया तो अंदर रह गया y, प्लस यहाँ से आपने ट्वेल्व वाई में से y कॉमन ले लिया है तो यहाँ रह जाएगा ट्वेल्व, प्लस नेक्स्ट दो टर्म्स में से आप क्या ले सकते हैं कॉमन, y तो नहीं ले सकते आप क्योंकि y यहाँ पर नहीं है वन फोर्टी फोर के साथ। इट मीन्स कि आप क्या लेंगे कॉमन, ये नंबर लेंगे जो दोनों डिवाइड होते हैं उस नंबर से। तो ट्वेल्व से ट्वेल्व डिवाइड होता है और वन फोर्टी फोर भी ट्वेल्व से डिवाइड होता है। इट मीन्स कि ट्वेल्व ट्वेल्व ज़ा वन फोर्टी फोर होता है। तो मैं क्या करूँगा, नेक्स्ट ट्वेल्व यहाँ से कॉमन ले लूँगा, ये जो y है एज इट इज़ रहेगा अंदर, प्लस ट्वेल्व को आप किससे मल्टीप्लाई करोगे तो वन फोर्टी फोर मिलेगा, तो ट्वेल्व को आप ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करोगे तो आपको वन फोर्टी फोर मिलेगा। या यूँ भी कह सकते हो आपकी ट्वेल्व से आप जब वन फोर्टी फोर को डिवाइड करते हो तो आपको ये मिलेगा, जैसे ट्वेल्व वन ज़ा ट्वेल्व वन ज़ा ट्वेल्व हो गया, टू रह गए ट्वेंटी फोर बना, ट्वेल्व टू ज़ा ट्वेंटी फोर। तो वन फोर्टी फोर को डिवाइड कीजिए, वो नंबर जो भी आंसर आएगा आपका यहाँ लिखिए क्वोशेंट, या बाहर वाले नंबर से किस नंबर को आप मल्टीप्लाई करोगे तो आपको ऊपर वाला ये नंबर मिलेगा। ठीक है, आपने ब्रैकेट सही लिखे हैं या नहीं लिखे आप क्रॉस वेरीफाई कर सकते हैं। Y into y y square, y into twelve twelve y, right है, twelve into y twelve y, then twelve into twelve one forty four. ठीक है, जो दो टाइम्स आपकी ब्रैकेट रिपीट हुई है उसको वन टाइम लिख लीजिए और जो बाहर के टर्म्स हैं उसको वन टाइम लिख लीजिए। बस ये रहा आपका आंसर। आपने y square plus twenty four y plus one forty four को इस तरह फैक्टराइज किया। जिन बच्चों के पूरा समझ में आ गया हो वो तो बहुत अच्छी बात है, बट हो सकता है कुछ बच्चों के थोड़ा कुछ स्टेप्स में अभी अंडरस्टैंडिंग नहीं हुई हो। तो जो क्वेश्चंस मैं कराऊंगा सारे क्वेश्चंस अगर आप फोकस करके देखेंगे कंसंट्रेशन के साथ, मैं इस बात से श्योर हूँ कि आपको सारे क्वेश्चन होने के बाद क्वेश्चन की अंडरस्टैंडिंग पूरी तरह से आपके अंदर डेवलप हो जाएगी। ठीक है, फिर आप अपने लेवल पर इसकी प्रैक्टिस भी करना करना है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, five y square plus five y minus ten. अब तक हम सी टर्म ले रहे थे टेन, बट यहाँ पर क्या है, एक चीज़ नई आई है आपके साथ कि आपके साथ एक्स स्क्वायर के साथ कुछ नहीं आ रहा था, वन था, कोएफिशिएंट क्या था, वन था, बट यहाँ जो आया है वाई स्क्वायर के साथ वो फाइव आया है। तो ऐसी सूरत में आप क्या करेंगे, टेन टेन इंटू फाइव करेंगे। दिस माइनस टेन इंटू फाइव कितना होता है, माइनस फिफ्टी होता है। ठीक है, अब माइनस फिफ्टी के आप दो फैक्टर्स देखेंगे, जिसका एडिशन करने पर आपको क्या मिले, प्लस फाइव मिले। ठीक है, जिसका एडिशन करने पर आपको क्या मिले, प्लस फाइव मिले। आपने टेन इंटू फाइव क्यों किया, बिकॉज आपने सी इंटू ए करना होता है ऑलवेज, बट अभी तक आपको ए एक्स स्क्वायर के साथ कोई कोएफिशिएंट दिया नहीं जा रहा था, तो आपने सिर्फ सी सिंगल हैंडेडली लिखा था। अब यहाँ पर आपको एक्स स्क्वायर यानी ये वाई स्क्वायर दिया है, ओके, उसके साथ कोएफिशिएंट रखा हुआ है, तो इस कोएफिशिएंट को आपको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा सी के साथ, जो आपने किया तो आपको फिफ्टी मिला है। अब फिफ्टी के दो ऐसे फैक्टर्स ढूंढिए जिसका डिफरेंस प्लस फाइव आना चाहिए, ठीक है। तो टेन फाइव ज़ा फिफ्टी होता है और टेन में से फाइव जाने के बाद कितना बचता है, फाइव बचता है। सो टेन और सेकेंड फैक्टर फाइव, तो प्लस फाइव चाहिए डिफरेंस, तो मैं लगाऊंगा माइनस छोटे नंबर के साथ, बिकॉज टेन में से जब फाइव माइनस होंगे तो फाइव रह जाएंगे, ओके। तो मैं in place of five y क्या लिख सकता हूँ बच्चों, five y square plus ten y plus minus five y, ऐसे मैं लिख सकता हूँ, at last minus ten, okay. अब क्या करेंगे हम, कॉमन लेंगे, ठीक है। Five y and ten y में से क्या कॉमन ले सकते हैं हम, एक तो दोनों नंबर्स किससे डिवाइड होते हैं, फाइव से डिवाइड होते हैं। जब सबसे बड़ा नंबर डिवाइड करता है दोनों को, वो नंबर आप लेते हैं एज ए कॉमन। फिर यहाँ भी y है और यहाँ भी y है, तो आप y कॉमन ले लीजिए, ठीक है। ब्रैकेट में क्या रह जाएगा, फाइव वाई बाहर लेने के बाद ओनली y रह जाएगा, प्लस अब आप फाइव को किससे मल्टीप्लाई करोगे तो आपको टेन मिलेगा, तो आप टू से मल्टीप्लाई करोगे फाइव को तो क्या मिलेगा, टेन मिलेगा, ओके। देन ये y आपने बाहर ले लिया है as common, so you will close the bracket. Next two terms में से आप कॉमन लीजिए, तो यहाँ भी फाइव है और ये टेन भी फाइव से डिवाइड होता है, ठीक है। दोनों का कॉमन फैक्टर क्या है, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर क्या है, माइनस फाइव है, ओके। ये भी फाइव से होता है और इस ये भी टेन भी फाइव से होता है, तो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर आपने क्या किया, एच सी एफ बाहर ले लिया। इसके बाद इनसाइड द ब्रैकेट आप क्या लिखोगे, ये जो ब्रैकेट हुई उसको रिपीट लिख दो बस, ये जो ब्रैकेट है उसको रिपीट लिख दो, बिकॉज जब आप देखेंगे five into y five y हो जाएगा, देन फाइव टू ज़ा टेन हो जाएगा। आपको माइनस टेन चाहिए तो प्लस इंटू माइनस क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, ओके। जो ब्रैकेट टू टाइम्स रिपीट हुई है उसको वन टाइम लिख लीजिए और जो बाहर के टर्म्स हैं उसको वन टाइम लिख लीजिए, ठीक है। This is your answer, this is your answer. Next question देखते हैं बच्चों। Next question p square minus two p minus thirty five है, ओके। लास्ट जो थर्टी फाइव है मैं उसे यहाँ लिखूँगा, माइनस थर्टी फाइव इनफैक्ट, और इसके दो फैक्टर्स मैं देखूँगा, ठीक है। तो उसका डिफरेंस मुझे कितना चाहिए, माइनस टू चाहिए।
So if you know the table of seven, तो सेवन फाइव का क्या होता है, सेवन फाइव का थर्टी फाइव होता है। और सेवन में से जब फाइव माइनस होंगे तो कितने बचते हैं, टू बचते हैं। बट आपको माइनस टू चाहिए, तो ये याद रखिए जब आपको आंसर के साथ माइनस चाहिए ना तो बड़े नंबर के साथ आपने क्या लगाना है, माइनस लगाना है। Because you know minus seven plus five answer होता है माइनस टू। सेवन माइनस में बड़ा, बड़े के साथ जब माइनस रहेगा तो आंसर के साथ माइनस ऑलवेज आएगा। Okay, so in place of minus two P आप क्या लिखेंगे, minus seven P plus five P लिखेंगे। ठीक है, सेम प्रोसीजर चल रहा है, अगर आप फोकस कर रहे हैं तो आपको धीरे धीरे सारा समझ आ जाएगा। प्लस फाइव पी और लास्ट वाला सी टर्म लिख देते हैं हम एज इट इज़। ठीक है, देखिए इन दोनों टर्म्स में से आप कॉमन क्या ले सकते हैं, पी ले सकते हैं। देन यहाँ से रह जाएगा पी, बिकॉज पी स्क्वायर है तो पी एक पी का पावर वन बाहर आएगा तो पी का पावर वन अंदर भी रहेगा। माइनस सेवन पी में से पी आपने बाहर ले लिया है कॉमन तो सेवन रह जाएगा अंदर। नेक्स्ट फिर आप इसमें से एच सी एफ क्या ले सकते हैं, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। फाइव किससे डिवाइड होता है, फाइव से होता है। थर्टी फाइव किससे होता है, फाइव से होता है ना, ऑब्वियसली होता है। सो प्लस फाइव आप ले सकते हैं। देन जब आपने इसमें से फाइव ले लिया तो क्या रह गया यहाँ पर, पी रह गया। माइनस फाइव को आप किससे मल्टीप्लाई करोगे तो आपको थर्टी फाइव मिलेगा, सेवन। तो देखिए मैं जो बोला था आपको ब्रैकेट रिपीट होती है, ब्रैकेट तो ऑलवेज रिपीट होती है, है ना। Five P and five seven ज़ा thirty five, minus into plus minus. So जो रिपीटेड ब्रैकेट है हम क्या करते हैं बच्चों, उसको वन टाइम लिख लेते हैं, और जो बाहर के टर्म्स हैं ना बच्चों हम उसको वन टाइम लिख लेते हैं। ओके, तो ये रहा आपका आंसर। हमने इसमें फाइव क्वेश्चंस किए हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट क्वेश्चंस इस एक्सरसाइज के सॉल्व करेंगे। चैनल पर अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, सेशन पसंद आए तो लाइक भी कीजिए, लाइक भी कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर कीजिए। ठीक है, नेक्स्ट वीडियोस में हम मैथमेटिक्स के सारे एक्सरसाइजेस, सारे प्रैक्टिस सेट्स जो हैं सॉल्व करेंगे। आप अपने डाउट्स हमें कमेंट सेक्शन में भी पूछ सकते हैं और इसी तरह हमें व्हाट्सएप पर भी आप पूछ सकते हैं। ठीक है, feel free to ask any question. Thanks for watching, have a good time.